दिल्ली पुलिस ने बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान के बाद इस्लामिक स्टेट से कथित रूप से जुड़े संदिग्ध आतंकियों को गिरफ्तार किया है। एनआईए यानी राष्ट्रीय जांच एजेंसी काफी दिनों से इसकी तलाश कर रही थी। पुलिस के मुताबिक ये किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने की फिराक में थे, लेकिन इससे पहले ही दिल्ली पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इस बारे में दिल्ली पुलिस के स्पेशल सीपी एसजीएस धालीवाल ने जानकारी दी।
तो बीटेक इन माइनिंग है, इसको एक्सप्लोसिव्स वगैरह की अच्छी नॉलेज है। और Mohammad Rizwan अशरफ भी जो है वो कंप्यूटर साइंस में है और डॉक्टरेट कर रहा है। तो काफ़ी इनको नेट से भी इन्होंने लिटरेचर लिया हुआ था। इसके अलावा इनके पास बहुत सारी डेडिकेटेड जो ऐसी तंजीमें हैं जो कि कुछ ना कुछ करवाना चाहती हैं, उनकी ओर से भी तमाम इनको गाइडेंस थी।
सर, बरामद क्या किया गया है? एक्सप्लोसिव बनाने की क्या कुछ चीज़ें बरामद हुई हैं और क्या इन्होंने कहीं टेस्ट वगैरह भी किया और किया तो कहाँ किया और रेकी कहाँ कहाँ की थी सर, ये एक बार।
इन्होंने वेस्टर्न इंडिया, सदर्न इंडिया के तमाम ठिकानों पे रेकी करी थी, हुबली, धारवाड़ से लेके गुजरात, अहमदाबाद में और भी कई जगह पे, वडोदरा में। और काफ़ी देर से इनको इनकी जो एक्सपेरिमेंटेशन थी ब्लास्टिंग और एक्सप्लोसिव्स की, वो right from procuring of chemicals या ऐसे मटेरियल्स जिसमें जिसको यूज़ करके कंटेनर्स या पाइप्स जिसको यूज़ करके आईडीज़ बन सकती हैं, वो इन्होंने आ, करी थी। और ये बाकायदा उसकी रिपोर्टिंग भी करते थे कि क्या एक्सप्लोजन हुआ, उसकी क्या पोटेंसी थी, और आगे से फिर इनको गाइडेंस मिलती थी कि क्या इनको और करना चाहिए जिससे कि उसकी पोटेंसी बढ़ सके।
सर, आउट ऑफ इंडिया किन किन आतंकी संगठन के ये लोग संपर्क में थे, कुछ ऐसा साफ हो पाया है और वो किस तरह से संपर्क साधते थे और उनकी क्या कुछ प्लानिंग होती थी इंडिया में करने की?
आईएसआई के एलिमेंट्स हैं, उनके द्वारा प्रमोटेड, सपोर्टेड। फरहतुल्ला गौरी बेन है, उसका फिर सन इन लॉ है फैसल, तो उन सब से इनके तार जुड़े हुए थे। और इसके अलावा काफ़ी ऐसी टेरर ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जिनका बारे में काफ़ी ज़्यादा नेट पे भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। तो ये अलग अलग उनको तरीके से कांटेक्ट करते थे और उस तरीके से गाइडेंस लेते थे।
सर, क्या आउट ऑफ इंडिया ये लोग पाकिस्तान में कुछ ट्रेनिंग वगैरह के लिए भी गए हुए हैं और कैसे कैसे उनको ट्रेनिंग?
नहीं, इनमें से कोई पाकिस्तान ट्रेनिंग में नहीं गया, लेकिन जो Mohammad Rizwan अशरफ है वो जेदा में बॉर्न हुआ था सऊदी अरेबिया में, तो थोड़े बहुत उसके वहाँ कॉन्टैक्ट्स हैं।
सर, पुणे मॉड्यूल क्या है जो नाम सामने आया?
पुणे मॉड्यूल तो इसलिए बोल दिया क्योंकि इमरान और यूसुफ पुणे अरेस्ट हुए और ये निकल गया मोहम्मद Shahnawaz उस टाइम। लेकिन देखा जाए तो इनकी ऑलमोस्ट पैन इंडिया फुटप्रिंट है, तो ऐसे कहना बहुत ज़्यादा मे बी अप्रोप्रिएट नहीं होगा।
सर, इसके अलावा सवाल ये है कि क्या इन्होंने बताया कि हिंदुस्तान की कोई ऐसी बड़ी सेलिब्रिटी जो है इनके निशाने पर थी जिनको या फिर जी ट्वेंटी समिट भी हुआ
ऐसा नहीं, ऐसा पर्टिकुलर इंडिविजुअल नहीं बोल सकते, लेकिन इम्पॉर्टेंट टारगेट्स और इम्पॉर्टेंट इंस्टॉलेशन इनके, इम्पॉर्टेंट पर्सन और इम्पॉर्टेंट इंस्टॉलेशन इनके टारगेट पे थी।
जी ट्वेंटी भी हुआ था सर, क्या उसमें कुछ?
नहीं, जी ट्वेंटी में ऐसा कोई लिंकेज नहीं आया।